नमस्कार, मैं हूं Alok Sangwan और आप सभी देख रहे हैं द भारत खबर। आज हम चर्चा करेंगे बीते दिन यानी रविवार को जिस तरीके से राजधानी Delhi में एक अफवाह फैली और तमाम Delhi में उस तरह का तनाव पैदा हो गया कि आखिर ऐसा क्या घटित हो गया। ये दो तमाम चीज़ें हैं, ये कहीं ना कहीं सवाल पैदा करती हैं कि क्या Delhi वासियों का, क्या हमारा इतना विश्वास कम हो गया है, क्या हमारा सामाजिक ताना बाना ऐसा हो गया है कि हम एक अफवाह को क्रॉस चेक भी नहीं करते हैं और अफवाह पर विश्वास करते हुए इस तरीके से सख्ते में आ जाते हैं, इस तरीके से डर में आ जाते हैं, या फिर कहीं ना कहीं नॉर्थ ईस्ट की जो घटना है उसने हमारे दिलो दिमाग पर इस तरह की छाप छोड़ दी है कि हम भय में, डर में जी रहे हैं। ये जो तमाम सवाल हैं इनके बीच में हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से तमाम चीज़ें हुई, जिस तरीके से ख्याला से एक खबर निकलकर सामने आई और वो जो अफवाह है वो वहाँ से चली। ख्याला जो कि सुभाष नगर के पास, रघुवीर नगर के पास पड़ता है, वहाँ से ये तमाम चीज़ें चली और ये हुआ कि राजधानी Delhi में ख्याला जो जगह है वहाँ पर माहौल ख़राब हो गया है, कहीं ना कहीं झगड़े की स्थिति है, दो समुदायों के बीच में झगड़े की स्थिति है। उसके बाद ये खबर आगे बढ़ती है, रघुवीर नगर तक फैलती है और रघुवीर नगर से आगे बढ़ती हुई ये खबर नांगलोई में, पीरागढ़ी के इलाके में, आगे स्वर्ण पार्क में, मुंडका तक, फिर सुल्तानपुरी, मंगोलपुरी, रोहिणी, इस तरह के तमाम इलाकों में फैलती है। यानी कहीं ना कहीं जो तमाम इलाका है उसमें तमाम लोग सख्ते में आ जाते हैं और देखते ही देखते तमाम जो बाजार है वो बंद होने लगते हैं। हर किसी के चेहरे पर वो डर दिखाई देने लगता है कि ये क्या हो गया, कैसे हो गया, क्या होगा, आखिर किस तरीके से तमाम चीज़ें हो रही हैं। हर कोई नॉर्थ ईस्ट की स्थिति को देखकर अपने जहन में उस तरह की चीज़ें सोचने लगा और हर कोई घबराने लगा और कहीं ना कहीं वैसे स्थिति में जो लोग कहीं ना कहीं अपनी सेफ जगह पर जा सकते थे उन लोगों ने उस तरीके से यहाँ से निकलना शुरू कर दिया और इस बीच लगातार लोग जो है वो इकट्ठे होते गए, अलग-अलग जगहों पर लोग इकट्ठे दिखाई देने लगे। प्रशासन ने तमाम स्थिति को गंभीरता से लिया और प्रशासन ने, मैं ये कहूँगा कि बहुत ही तुरता फुर्ती से तमाम स्थिति को समझते हुए प्रशासन ने अपनी तरफ से निर्णय लिया कि सीनियर पुलिस अधिकारी जो हैं वो तुरंत प्रभाव से ग्राउंड पर आए। तमाम जगहों पर अपनी तरफ से वीडियो जारी कर कर ट्विटर के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से और दूसरे न्यूज़ चैनल्स के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से ये तमाम चीज़ें जनता तक पहुंचाने की कोशिश की गई कि किसी भी अफवाह पर विश्वास ना करें, Delhi में पूर्ण तौर पर शांति है। कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारी प्रशासन ने पूर्ण तौर पर निभाने की कोशिश की और उसके साथ साथ जो नुमाइंदे थे, जो विधायक थे, स्थानीय विधायक, जो नेता थे, उन्होंने भी आगे आकर अपनी जिम्मेदारी को निभाया और तमाम जो चीज़ें हो रही थी, जो चीज़ें घटित हो रही थी, उसके बारे में हमने भी द भारत खबर के प्लेटफॉर्म के माध्यम से लोगों तक वो तमाम चीज़ें पहुंचाने की कोशिश की कि किसी भी तरह की अफवाह में ना आए, इस तरह की कोई भी घटना नहीं है कि इस तरह के किसी समुदाय के बीच में या किसी संप्रदाय के बीच में इस तरीके की कोई लड़ाई या कोई झगड़ा राजधानी Delhi में है। मगर जिस तरह का पैनिक फैला वो कहीं ना कहीं चिंता खड़ी करता है और उसके चलते कहीं ना कहीं सवाल खड़े होते हैं। इस तमाम घटना के पीछे हम आपको बताते हैं कि आखिर हुआ क्या था। जिस तरीके से पुलिस के अधिकारियों ने भी स्पष्ट करने की कोशिश की कि ख्याला में कुछ जो जुआरी लोग थे जिनको पुलिस पकड़ने गई थी, उन जुआरी लोगों में जिस तरीके से वो जुआरी लोग भागे और क्योंकि पुलिस सिविल वर्दी में थी, वैसे में कहीं ना कहीं उन्होंने निकलकर उस तरह की अफवाह को फैलाया और उस तरह की अफवाह फिर आगे से आगे फैलती गई, जिसको लेकर कहीं ना कहीं माउथ पब्लिसिटी होती गई और उस तरह की चीज़ें पब्लिक में फैलती गई। तमाम जो सोशल मीडिया थे उसके माध्यम से वो चीज़ें आगे बढ़ती गई और एक दूसरे के रिश्तेदार को, कोई जानकार था उसको फ़ोन लगाकर आपस में ये बताया गया कि हमारे यहाँ ऐसी स्थिति हो गई है। किसी ने भी क्रॉस चेक करने की कोशिश नहीं की। इसीलिए हम कह रहे हैं कि क्या हमारी मानसिक स्थिति ऐसी हो गई है कि कोई अफवाह आती है तो हम उस पर तुरंत विश्वास कर लेते हैं। ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। जिस तरीके से प्रशासन ने भी अपनी तरफ से तमाम पब्लिक को अवेयर करने का काम किया और हमने भी लगातार पब्लिक से यही अपील की कि इस तरह की किसी भी अफवाह पर आप विश्वास ना करें। जब भी इस तरह की कोई खबर आती हो तो उसको प्रशासन के स्तर पर क्रॉस चेक किया जाए, प्रशासन को उसके बारे में इंटीमेट किया जाए, ताकि यदि उसमें किसी भी तरह की कोई सच्चाई है या वो झूठ है तो आपको उस बात का पता लग पाए, ताकि आप किसी भी तरीके से ऐसी भय की स्थिति में ना आ पाएँ। इसके अलावा जहां भी आप रहते हैं उस तरीके से पीस कमेटीज़ का निर्माण कीजिए, ताकि इस तरह की यदि कोई स्थिति बनती है तो वैसी स्थिति में तमाम स्थिति को काबू में रखा जाए, उस स्थिति को संभाला जाए, इलाके में शांति बनाई रखी जा सके। इसलिए पीस कमेटी को बनाएं और पीस कमेटी में तमाम जो संप्रदाय हैं उनके सदस्यों को लें, ताकि उनकी भी किसी तरीके से भावना आहत ना हो, उनको भी लगे कि उनकी भागीदारी हो रही है। हम तमाम लोग कहीं ना कहीं तमाम जो भाईचारा है उसके तहत रहना चाहते हैं और जाहिर तौर पर जो सामाजिक ताना बाना है उसको बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जिस तरीके से प्रशासन ने बीते दिन अपनी तरफ से तुरता फुर्ती में तमाम काम किए, जिस तरीके से तुरता फुर्ती में तमाम जगह मार्च भी निकाले गए, संप्रदाय के लोगों को साथ लेकर मार्च निकाले गए, ताकि एक संदेश दिया जा सके जनता में कि सब कुछ ठीक है, ऑल is well. मगर इसमें कहीं ना कहीं जो तमाम नुमाइंदे थे, जो नेता थे, उनकी भी भागीदारी रही, वो भी ग्राउंड पर उतरे। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि कहीं ना कहीं नेता और जो अधिकारी हैं वो भी अपनी जिम्मेदारी समझ रहे हैं। मगर इस बीच तमाम नागरिकों को भी अपनी जिम्मेदारी समझनी होगी, तमाम जो समाज के अग्रणी लोग हैं उनको भी अपनी जिम्मेदारी समझनी होगी और उस जिम्मेदारी को समझते हुए इस तरह की यदि कोई पैनिक की सिचुएशन बनती है, इस तरह की कोई अफवाह आती है, तो उसकी कोशिश करनी चाहिए कि उसकी पड़ताल में जाए, किसी भी तरीके से उसको लेकर पैनिक की स्थिति में ना आए। और कहीं ना कहीं जो बाकी लोग हैं, यदि कोई उसको लेकर किसी तरीके का उनके मन में भय है, डर है, तो उनको तमाम लोगों को अपनी तरफ से सांत्वना दिया जाए, उनको विश्वास दिलाया जाए कि इस तरह की कोई भी स्थिति नहीं है, आप बिल्कुल महफूज हैं राजधानी दिल्ली में। और उसके लिए कहीं ना कहीं प्रशासन अपने स्तर पर काम कर रहा है, तमाम जो मशीनरी है सरकारी मशीनरी वो अपनी तरफ से काम कर रही है। कहीं ना कहीं जो तुरता फुर्ती में तमाम चीज़ें हुई, पूरी रात भर जिस तरीके से प्रशासन ने अलर्ट रहकर, प्रशासन के आला अधिकारियों ने अलर्ट रहकर अपनी तरफ से तमाम स्थिति को काबू में किया है, ये निश्चित तौर पर सराहनीय है। और इसको लेकर कई जो लोग हैं वो ये ज़रूर कह रहे हैं कि ये जो स्थिति थी ये कहीं ना कहीं नॉर्थ ईस्ट में यदि प्रशासन करता तो इस तरह की स्थिति नहीं बनती। जाहिर तौर पर हो सकता है कि उस वक्त प्रशासन की कोई मजबूरियां नहीं हो, प्रशासन के पास उस तरीके की जो संख्या है वो पुलिस बल नहीं रहा हो, क्योंकि अमेरिकी जो राष्ट्रपति थे वो दिल्ली में थे, तो जाहिर तौर पर उस तरीके की जो संख्या थी वो कहीं ना कहीं उनके इंतजाम में भी बिजी थी। मगर तमाम जो स्थिति है उसके बीच में जिस तरीके से कल जो काम किया वो निश्चित तौर पर तारीफ़ काबिल है। जिस तरीके से पुलिस के अधिकारियों ने तमाम स्थिति को संभाला और कहीं ना कहीं किसी भी कोने से दिल्ली के किसी तरह की कोई अप्रिय घटना नहीं सुनने को मिली, किसी भी तरीके की कोई छुटपुट घटना भी सुनने को नहीं मिली। ये कहीं ना कहीं तत्परता प्रशासन की है और उसके साथ साथ जो नागरिक जागरूक हैं, जो लगातार इस तरह की चीज़ों को देखकर अपनी तरफ से तमाम अफवाहों को क्रॉस चेक करते हैं और उसके बाद तमाम लोगों को समझाते हैं, ये उनकी समझदारी का परिणाम है। इसके अलावा उन नेताओं का समझदारी का परिणाम है जो जनता ने जिनको चुना है और वो जनता के बीच में जाते हैं, तो कहीं ना कहीं जनता का एक मनोबल जो है वो बनता है, उनको एक विश्वास होता है कि हमने जिसको चुना है वो हमारे बीच, लिहाजा हम अपनी तरफ से महफूज हैं। तो हम आपसे यही अपील करते हैं द भारत खबर के प्लेटफॉर्म से कि लगातार आप यदि इस तरह की कोई भी अफवाह आती है तो उसको प्रशासन के स्तर पर क्रॉस चेक करें, अपने मोहल्ले में अपने जो साथी संबंधी हैं उन तमाम लोगों से क्रॉस चेक करें और यदि कोई इस तरह के अफवाह को लेकर पैनिक में आता है तो उसको उस तरह के पैनिक से बाहर निकालें, उनको समझाएं कि इस तरह की कोई भी स्थिति नहीं है, राजधानी में पूर्ण तौर पर शांति है। यदि हम और आप तमाम लोग इस तरीके से मिलकर काम करेंगे तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं जो ज़िंदगी है वो फिर से पटरी पर लौटेगी, जो दिल्ली है उसका सौहार्द और भी मजबूत होगा, हमारा मेलजोल मजबूत होगा, हमारा आपसी भाईचारा और प्रेम प्यार जो है वो कहीं ना कहीं मजबूत होगा। फिलहाल दीजिए इजाज़त, आप देखते रहिए द भारत खबर।